हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है काफी अच्छी स्क्वायरिश शेप बना रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर इनकी जो हथेली की शेप बनती हुई नजर आ रही है, लगभग एक स्क्वायर जैसी शेप यहाँ पर जो शो करती है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को, और साथ ही साथ इनकी फिंगर्स की थिकनेस भी अच्छी है। आपको क्लोजअप में दिखाना चाहूंगा यहाँ पर। तो फिंगर्स काफी अच्छी थिकनेस में नजर आ रही हैं और साथ ही साथ जो फिंगर्स हैं यहाँ पर इनकी सूर्य फिंगर की लेंथ काफी अच्छी है, जो यहाँ पर काफी अच्छी क्रिएटिव क्वालिटीज को शो करती हैं। और जो शनि फिंगर है उसकी लेंथ यहाँ पर शो कर रही है हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को, सबसे ज्यादा अच्छी लेंथ में। और सेकंड नंबर पे जो उनकी सूर्य फिंगर की लेंथ काफी अच्छी है, लेकिन बृहस्पति फिंगर की लेंथ यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट होती हुई नजर आ रही है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में थोड़ी सी कमी रह सकती है और लीडरशिप क्वालिटीज भी थोड़ी सी वीक हो जाती हैं इस तरह की शॉर्ट बृहस्पति फिंगर होने की वजह से। मरकरी फिंगर को देखा जाए तो यहाँ पर मरकरी फिंगर की लेंथ अच्छी नजर आ रही है, लेकिन फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुँच पा रही यहाँ पर इनकी मरकरी फिंगर, जो यहाँ पर थोड़ी सी शॉर्ट रह रही है। तो कहीं ना कहीं थोड़ी वीकनेस यहाँ पर इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स में यह शॉर्टनेस दे सकती है। अदरवाइज सीधी खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं इनकी लगभग सभी फिंगर्स के बेस फैलेंजेस के ऊपर, जो शो करती हैं काफी अच्छी फ्रेंडली टाइप की नेचर को। तो यहाँ तक हमने देखा इनकी फिंगर्स को, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं यहाँ पर इनके सभी माउंट्स को और, और जो इनकी फिंगर्स की सेटिंग है उसको देखने के लिए यहाँ पर एक लाइन मैं ड्रॉ करना चाहूंगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लाइन है वो कुछ इस तरह से बन रही है, जिसमें इनके जो सूर्य और शनि माउंट हैं ये दोनों हाई सेट नजर आ रहे हैं, लेकिन बृहस्पति और मरकरी थोड़े से शॉर्ट और थोड़े से लो सेट होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर इनका जो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट माउंट मुझे नजर आ रहा है वो सैटर्न है, क्योंकि लूप ऑफ सीरियसनेस भी यहाँ पर काफी क्लियर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर क्लोजअप में अगर हम यहाँ पर इसको ड्रॉ करना चाहें तो आप देख सकते हैं जो बारीक फिंगरप्रिंट वाली लाइंस हैं उससे एक घुमावदार इस तरह से सर्कल में लाइंस आपको नजर आ रही होंगी। कुछ ऐसे सर्कल में जब लाइंस घूमती हैं तो ये एक लूप की क्रिएशन होती है, जिसको हम यहाँ पर लूप ऑफ सीरियसनेस का नाम देते हैं। इस तरह का बड़ा लूप यहाँ पर बनना इनकी नेचर को शो करता है कि सीरियस टाइप की नेचर रहती है व्यक्ति की, डेडिकेटेड टाइप की नेचर रहती है ऐसे व्यक्ति की। और जिनके हाथ पे ये लूप हो, ऐसे लोग अपनी डेडिकेशन टुवर्ड्स वर्क की वजह से लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस करते हैं। लेकिन इस लूप की वजह से कहीं ना कहीं शनि ज्यादा एक्टिव हो जाते हैं, तो थोड़ी सी मन में वैराग्य की भावना रहती है, फैमिली लाइफ थोड़ी डिस्टर्ब रहती है इस तरह का लूप होने की वजह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर हम माउंट्स को चेक करें तो बृहस्पति माउंट बेशक थोड़े से लो सेट है, बृहस्पति फिंगर भी थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा एक अपवर्ड लाइन का चलना, थोड़ी सी हल्की है लेकिन ऊपर की तरफ चलती हुई लाइन जो प्रोग्रेस को शो करती है, लाइफ में आप काफी अच्छी प्रोग्रेस रहेगी इस तरह की अपवर्ड लाइन जो है बृहस्पति माउंट पर पहुँचने की वजह से। और दूसरी चीज यहाँ पर जो ट्रायरिडल है, जो बारीक फिंगरप्रिंट वाली लाइन से एक त्रिकोण बनता है, वो यहाँ पर इनके बृहस्पति माउंट के सेंटर में बन रहा है। तो किसी भी माउंट के सेंटर में इस तरह से तीनों तरफ से जो लाइंस आकर एक ट्रायरिडल बनाती हैं, होना बहुत अच्छी बात मानी जाती है और इसकी वजह से व्यक्ति उस माउंट से रिलेटेड जो चीजें हैं उनका लाभ उठा सकता है। तो यहाँ पर यह नॉलेज देने वाली एक तरह से माउंट बन जाता है, प्रोमिनेंट बन जाता है, नॉलेज अच्छी रहेगी, लेकिन फैमिली सुख में थोड़ी सी कमी रहने के चांसेस या दोनों चीजों से है। एक तो बृहस्पति का लो सेट होना और दूसरा लूप ऑफ सीरियसनेस का यहाँ पर बनना। शनि की बात की जाए तो शनि माउंट यहाँ पर अच्छा नजर आ रहा है, ना ही बहुत ज्यादा दबा हुआ है ना ही बहुत ज्यादा उभरा हुआ, तो एक अच्छी पोजीशन में है शनि माउंट। अगर शनि रेखा की बात की जाए तो यहाँ पर आपको नजर आएगी भाग्य रेखा इनकी जो कुछ इस तरह से चलती हुई, और जिसमें आप देख सकते हैं आगे यहाँ पर बीच में कुछ समय के लिए भाग्य रेखा आपको डिसअपियर नजर आ रही होगी, लेकिन इस लाइन का इस तरह से डिसअपियर होना इस बात को शो नहीं करता कि इस समय पर दिक्कतें रहेंगी। यहाँ पर कंफर्ट लेवल जो है व्यक्ति का वो कम हो जाएगा, यानी अगर देखा जाए तो इनकी 25, 26 की एज के बाद से इनका थोड़ा कंफर्ट लेवल कम होगा, मेहनत यानी कि हार्ड वर्क इनको ज्यादा करना पड़ेगा, लेकिन प्रोग्रेस भी उसी अकॉर्डिंग रहेगी, काफी अच्छी प्रोग्रेस रहेगी। लाइफ में धन की कमी नहीं होगी, लेकिन पैसा इकट्ठा करने में कुछ दिक्कतें रह सकती हैं, जिसका रीजन यहाँ पर मनी ट्रायंगल का कंप्लीट ना होना है। मनी ट्रायंगल यहाँ पर कुछ इस तरह से बन रहा है और यह पूरी तरह से बंद नहीं है। पूरी तरह से बंद मनी ट्रायंगल कुछ इस तरह से रहता है, जब एक त्रिकोण बन जाता है और एक कंप्लीट चारों तरफ से तीनों तरफ से ये बंद हो जाता है तो जो एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ रहती है वो ज्यादा अच्छी होती है। तो यहाँ पर कुछ मिडिल एज तक इनकी जो कंफर्ट लेवल है थोड़ा कम रहेगा, लेकिन अगर देखा जाए तो फोर्टीज के आसपास की एज के बाद यहाँ से दोबारा लाइन ये शुरू हो रही है। इस एज के बाद यहाँ पर बेटर इनकम शुरू हो जाएगी और कंफर्ट लेवल इंक्रीज हो जाएगा। यानी यह कहा जा सकता है कि इस एज के बाद इनकी जो एसेट्स हैं, जो इनकी जैसे हम कह सकते हैं कि जो इनकम है वो अच्छी हो जाएगी और कहीं ना कहीं से पैसिव इनकम भी शुरू हो जाती है। तो अराउंड फोर्टी प्लस की एज से यह जो लाइन है एक्टिवेट होगी और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट इनको देगी। आगे देखते हैं सूर्य माउंट को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सूर्य माउंट इनका यहाँ पर थोड़ा सा अंदर की तरफ दबता हुआ, लेकिन एक अच्छी सूर्य रेखा जो यहाँ पर इनको फोर्टीज की एज से ही अच्छी रिकॉग्निशन दिलवाना शुरू कर सकती है, क्योंकि यह रेखा भी लगभग यहाँ से ही स्टार्ट हो रही है और डीप है, लेकिन बीच में थोड़ी सी वीक हो रही है। लेकिन यह कह सकते हैं कि एक अच्छा सोशल सर्कल और अच्छी रिकॉग्निशन इनकी रहने वाली है सोसाइटी में, क्योंकि एक अच्छी सूर्य रेखा मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ। मरकरी की बात की जाए तो मरकरी यहाँ पर थोड़े से लो सेट होते हुए और मरकरी का जो ट्राई रिडल है वो भी थोड़ा सा सेंटर से हटता हुआ, तो सूर्य की तरफ और ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ ट्राई रिडल जो यहाँ पर शो करता है कि थोड़ी वीकनेस रह सकती है कम्युनिकेशन में, अदरवाइज मरकरी माउंट के ऊपर कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है। आगे देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी हार्ट की लाइन कुछ इस तरह से आगे बढ़कर माइंड की लाइन को टच करती है और आगे ओवरलैपिंग के साथ कंप्लीट होती हुई। सीधी माइंड की लाइन, सीधी हार्ट की लाइन शो करती है प्रैक्टिकल पर्सनालिटी को, और यहाँ डबल होती हुई हार्ट की लाइन, और इनकी जो हार्ट की लाइन है वो सीधी चलकर माइंड की लाइन के साथ टच हो रही है, जो शो करती है ऐसे व्यक्ति हार्ट से कम और दिमाग से ज़्यादा काम लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हार्ट की लाइन में इमोशंस रहेंगे, क्योंकि यह लाइन अगर कंप्लीटली यह दूसरी वाला चिन्ह जो ऊपर अभी जिसको मैं सर्कल कर रहा हूँ यह ना बनता तो ये पूरी तरह से प्रैक्टिकल हो जाते और इमोशंस कम हो जाते। लेकिन जिस तरह से यह ऊपर की तरफ एक क्रेसेंट साइन बना है जिसको हम गर्डल ऑफ वीनस का चिन्ह भी कह देते हैं, लेकिन यहाँ पर यह हार्ट लाइन को कंप्लीट करने का काम कर रहा है और यहाँ पर इसकी वजह से इमोशंस अच्छे रहेंगे इनके केस में। ओवरऑल माइंड की लाइन को देखा जाए तो यहाँ पर टोटली इंडिपेंडेंट टाइप की पर्सनालिटी को शो करती हुई माइंड की लाइन कुछ इस तरह से गैप के साथ चलती हुई आप देख सकते हैं। लाइफ लाइन और माइंड की लाइन के बीच में बड़ा गैप दिखाई दे रहा होगा आपको। यह गैप शो करता है इंडिपेंडेंट नेचर को। ऐसे व्यक्ति जिनके इस तरह से गैप रहता है बचपन से ही इंडिपेंडेंट डिसीजंस लेना शुरू कर देते हैं और इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी शॉर्ट एज से ही, छोटी उम्र से ही आ जाती है और साथ ही साथ थोड़ा सा ज़िद्दी स्वभाव भी इसको कह सकते हैं और किसी के अंडर काम नहीं कर सकते। ज़्यादातर ऐसे व्यक्ति अपना काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं। जॉब में इनको दिक्कतें आती हैं। अगर ऐसे व्यक्ति जॉब करते हैं तो बहुत मुश्किल इनको होती है किसी के अंडर प्रेशर में रहकर काम करने में। ऐसे व्यक्ति फ्री माइंडेड होते हैं, मनमर्जी के मालिक होते हैं, तो ये चीज़ इनके हाथ में इस लाइन में क्लियरली नजर आ रही है। थोड़ा सा झुकाव है जो इन्हें इमेजिनेटिव बनाएगा, लेकिन नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा लाइन झुकी हुई नहीं है, लेकिन माइंड यहाँ पर काफ़ी शार्प रहने वाला है क्योंकि इनकी माइंड की लाइन काफ़ी अच्छी लंबाई में है जो एक शार्प माइंड को भी शो करती है और इसकी वजह से भी ऐसे व्यक्ति बिजनेस में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस कर पाते हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं मरकरी रेखा मौजूद है जो एक बिल्कुल डीप लाइन है, जो एक अच्छा चिन्ह है यहाँ पर, जिसकी वजह से बिजनेस अगर ये करती है तो उसमें इन्हें अच्छी इनकम रहेगी और बिजनेस करने में ही इन्हें ज़्यादा बेनिफिट्स यहाँ पर रहते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं इनकी लाइफ लाइन बहुत अच्छी लंबाई में है जो एक लंबी उम्र को शो करती है, लेकिन हार्ट लाइन के बीच में इस तरह से ओवरलैपिंग कहीं ना कहीं हार्ट रिलेटेड दिक्कतें इन्हें दे सकती हैं। जो यहाँ पर फिफ्टीज़ की एज में आकर हार्ट लाइन में पैटर्न चेंज हो रहा है तो यह पचास की एज के बाद कुछ दिक्कतें रह सकती हैं, लेकिन ओवरऑल कुछ भी मेजर प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि इनकी काफ़ी लंबी लाइफ की लाइन है जो एक लंबी एज को शो करती है और इस तरह की लाइफ लाइन होने की वजह से यह अप्रॉक्सीमेट 85 टू 90 के आसपास की एज को एंजॉय कर पाएंगे। उसके अलावा देख सकते हैं कुछ हल्की वरी लाइंस हैं, लेकिन शुक्र माउंट यहाँ पर बहुत ही अच्छा है। कुछ हल्की वरी लाइंस हैं जो फैमिली से रिलेटेड इन्हें चिंताएं दे सकती हैं, लेकिन कोई भी वरी लाइन यहाँ पर किसी तरह का नेगेटिव प्रभाव नहीं डाल रही, तो इन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है। और प्रोमिनेंट शुक्र माउंट यहाँ पर इन्हें हर तरह की सुख सुविधाएं दिलवाता हुआ नजर आ रहा है। लाइफ में हर वो कंफर्ट्स जो इन्हें चाहिए वो मिलती रहेंगी। यहाँ पर मैं जो कंफर्ट्स की बात कर रहा हूँ वो लग्जरीज से है, लेकिन जो यहाँ पर फेट लाइन के बीच में गैप है यह वर्क से रिलेटेड कंफर्ट्स रहते हैं। यह कंफर्ट्स जो हमें हमारे घर में मिलते हैं जिससे हमारी लाइफ जो है इजी रहती है, तो वैसे कंफर्ट्स इनकी लाइफ में रहेंगे, लेकिन हार्ड वर्क भी काफ़ी ज़्यादा इनको करना पड़ेगा। वर्क रिलेटेड हार्ड वर्क इनका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में। मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।